जरूरी है कि काव्य सौंदर्य के दो पक्ष होते हैं। फिर से आपका स्वागत है एक बार bookseducation चैनल में। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि आपके प्रश्न पत्र में एक काव्य सौंदर्य से संबंधित प्रश्न आता है, उसमें कभी भाव सौंदर्य पूछ लिया जाता है, कभी शिल्प सौंदर्य पूछा जाता है और कभी काव्य सौंदर्य पूछा जाता है। तो इन प्रश्नों को हम कैसे हल करते हैं, यानी कि काव्य सौंदर्य के प्रश्न को हम कैसे हल करेंगे, तो आइए चर्चा करते हैं। सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि काव्य सौंदर्य के दो पक्ष होते हैं। दो पक्ष होते हैं। पहला पक्ष होता है भाव पक्ष, इसे भाव सौंदर्य भी बोलते हैं। दूसरा होता है कला पक्ष, इसको कला सौंदर्य या शिल्प सौंदर्य भी बोलते हैं। तो जब आप काव्य सौंदर्य से संबंधित प्रश्न को हल करेंगे तो आप इन दोनों को जरूर लिखेंगे। अब भाव सौंदर्य कैसे लिखना है, भाव सौंदर्य में हमें कौन-कौन से बिंदुओं पर ध्यान देना है। भाव सौंदर्य का मतलब होता है कि जो पंक्तियां या जो काव्यांश आपके लिए दिया गया है प्रश्न में, उसमें किस चीज का वर्णन है या उसका मुख्य भाव क्या है, उसका मूल भाव क्या है, या उसमें प्रेरणा क्या है, उसमें संवेदना क्या है, उस चीज को हम भाव सौंदर्य में बताते हैं। यानी कविता या काव्यांश का मुख्य भाव क्या है, उसमें मुख्य विचार क्या है, उसमें किस चीज का वर्णन है, क्या संवेदना है और उसका क्या प्रतिपाद्य है, ये हम भाव सौंदर्य में बताते हैं। इसे हम अभी उदाहरणों द्वारा भी समझेंगे, इसी में मैंने उदाहरण भी दिए हैं। कला सौंदर्य कैसे स्पष्ट करेंगे? कला सौंदर्य में भाषा और बोली, यानी कौन सी भाषा है, हिंदी भाषा ही आएगी सब में, तो उसमें मैथिली भाषा है, अवधी बोली है या खड़ी बोली है, ये इसमें हम बताएंगे। शैली कैसी है, सरल है, सहज है, प्रवाहमयी है या कठिन शब्दावली है। शब्दावली कैसी है, संस्कृतनिष्ठ है या उसमें सरल शब्द हैं या तद्भव शब्दों की अधिकता है। शब्द योजना कैसी है, यानी शब्दों को चुन चुन करके रखा गया है, उनके जो तुक है वो कैसी है, क्या वो सही सटीक सटीक है, रस कौन सा है, उसमें संगीतात्मकता है या नहीं, उसमें लय है या लय है या नहीं, छंद बताते हैं, अलंकार बताते हैं। तो इस तरह की तमाम चीज़ें हम उसमें बताते हैं। तो इनको हम एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। आपको ध्यान रखना है कि भाव सौंदर्य और कला सौंदर्य इन दोनों बिंदुओं को हम काव्य सौंदर्य में स्पष्ट करते हैं। केवल भाव सौंदर्य पूछा है तो आप केवल भाव सौंदर्य को लिखेंगे, शिल्प सौंदर्य पूछा है तो आप केवल शिल्प सौंदर्य लिखेंगे। लेकिन यदि काव्य सौंदर्य का प्रश्न पूछा है तो आप उसमें भाव और शिल्प दोनों ही सौंदर्य की चर्चा करेंगे।
ये उदाहरण हमने लिया है, कक्षा बारहवीं की पुस्तक से है, अंतरा भाग दो से है और पहला ही पाठ है। तो बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए उपयोगी है। इसमें हमने चार पंक्तियाँ ली हैं, इन चारों पंक्तियों का हमें काव्य सौंदर्य स्पष्ट करना है। लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती, विश्व ना संभलेगी यह मुझसे, इससे मन की लाज गंवाई। तो व्याख्या यदि आपको इन प्रश्न इन पंक्तियों की पता है तो आप इसका काव्य सौंदर्य आसानी से स्पष्ट कर सकते हैं। लेकिन यदि आपने व्याख्या नहीं पढ़ी है तो बड़ी आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। तो इसलिए आप सभी पाठों की पहले व्याख्या पढ़ें, कविता का नाम और कवि का नाम जरूर पढ़ें। तो आइए इसका सौंदर्य देखते हैं किस तरह से स्पष्ट करेंगे। भाव पक्ष कैसे स्पष्ट करना है, आप उसमें ऐसे गोल बिंदु भी बना सकते हैं या नंबर भी डाल सकते हैं। प्रस्तुत काव्यांश में देवसेना की वेदना का मार्मिक चित्रण किया गया है। ये बिंदु हम इसमें बता सकते हैं। देवसेना प्रेम रूपी धरोहर को संभाल न पाने के कारण विश्व के लिए अर्थात समाज के लिए वापस करने की बात कह रही हैं। तो इसमें मुख्य बातें हैं, ये दोनों चीज़ हम इसमें बता सकते हैं। अगला पॉइंट क्या हो सकता है? प्रेम में देवसेना ने मन की लाज गंवा दी है, प्रेम में सामाजिक मर्यादा खोने की बात कही है। तो जो देवसेना वो इस ये बात भी कहती हैं। तो यानी कि कहने का मतलब है कि जो उसमें मुख्य मुख्य बिंदुओं का वर्णन है उन सभी बिंदुओं को हम इसमें क्रम से रख सकते हैं। देवसेना की निराशा झलक रही है। इन पूरी चारों पंक्तियों में देखेंगे तो प्रेम के प्रति उसकी जो निराशा है वो निराशा इसमें झलकती है। तो इस तरह से हम इसके भाव सौंदर्य को स्पष्ट करेंगे। यदि इसकी इनकी जगह यदि कोई दूसरी पंक्तियां होती देवसेना का गीत इसी कविता से, तो हम देवसेना की वेदना का मार्मिक चित्रण किया गया है, देवसेना की निराशा झलक रही है, ये दोनों बातें तो हम उसमें लिख ही सकते हैं। अब इसका कला पक्ष पर आते हैं, इसको कैसे स्पष्ट करेंगे? भाषा बताएंगे, भाषा खड़ी बोली हिंदी है, शैली प्रवाहमयी है। आपको हर पाठ में यानी कि हर कविता के जो काव्य सौंदर्य में आपको ये लिखना है कि शैली प्रवाहमयी है, शैली सरस और सहज है, ये लिखना है। शब्द योजना प्रभावी है, हर कविता की शब्द योजना प्रभावी ही होती है, इसलिए उसको आपके पाठ्यक्रम में रखा गया है। तो ये बात आपको लिखनी लिखनी है, यानी कि शैली प्रभावमयी है, शब्द योजना प्रभावी है, ये आपको लिखना ही लिखना है। वियोग श्रृंगार रस है, यानी कि रस आपको उसमें उसी तरह का लिखना है जिस तरह का कविता में आया है। रस आपने दसवीं कक्षा में पढ़ लिए होंगे, जो ग्यारह रस हैं। इस काव्यांश में वियोग श्रृंगार रस है। प्रसाद गुण है, यानी कि जहाँ आसान भाषा है जिसका अर्थ आपको आसानी से समझ में आ जाए उसमें आप प्रसाद गुण लिखेंगे। जहाँ कठिन शब्द हैं जिसका अर्थ कठिनता से समझ में आता है उसमें आप लिखेंगे ओज गुण है, या वीर रस की कविता है उसमें भी आप ओज गुण लिखेंगे। और जहाँ वत्सल भाव है या श्रृंगार रस है, करुण रस है, वहाँ आप माधुर्य रस भी लिख सकते हैं।
इसमें और क्या लिखेंगे? अलंकार भी बताते हैं। लौटा लो, इसमें अनुप्रास अलंकार है क्योंकि यहाँ ल वर्ण की आवृत्ति है, इसलिए इसमें अनुप्रास अलंकार है। लौटा लो अपनी थाती, यानी यहाँ जो थाती शब्द है इसमें रूपक अलंकार है, प्रेम रूपी धरोहर। मुक्त छंद की कविता है, यानी कि इस कविता में कोई छंद नहीं है, कहने का मतलब है कि ये छंद मुक्त कविता है, तो छंद मुक्त कविताओं को मुक्त छंद की ही मान लिया जाता है। कविता में संगीतात्मकता है, लय है, यानी कि कविता जो है उसे हम गाया, उसे गाया जा सकता है, उसमें स्वर है। तो ये सारी विशेषताएं हम कला सौंदर्य में या शिल्प सौंदर्य में बताते हैं। चलिए अब एक दूसरे पाठ से उदाहरण लेते हैं, ये जो सरोज स्मृति है उससे। मुझ भाग्यहीन की तू संबल, युग वर्ष बाद जब हुई विकल, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। आपको यदि इन पाठों की व्याख्या देखनी है तो व्याख्या के वीडियो भी हमने अपलोड किए हुए हैं, उसमें भी हमने संदर्भ और प्रसंग सहित व्याख्या की है, उसमें भी काव्य सौंदर्य हमने बताया है, प्रश्नों के उत्तर भी उनमें है, उनको भी आप देख सकते हैं। यहाँ हम काव्य सौंदर्य की चर्चा कर रहे हैं, तो आइए इन पंक्तियों का काव्य सौंदर्य स्पष्ट करते हैं। तो सबसे पहले भाव पक्ष आएगा। पहला बिंदु है, निराला जी ने अपनी पुत्री सरोज की याद में शोक गीत लिखा है। तो हमने इस कविता के बारे में बता दिया है। निराला जी का पुत्री वियोग से उत्पन्न दुख की मार्मिक अभिव्यक्ति हुई है, यानी पुत्री के वियोग से जो उत्पन्न दुख है उसकी मार्मिक अभिव्यक्ति है। ये उसका मुख्य विषय है इन पंक्तियों का। पुत्री सरोज को अपना सहारा बताते हैं, इसमें वर्णन जो किया गया है ये उसका वर्णन है, उसके बारे में पंक्ति है। पुत्री सरोज को उन्होंने अपना सहारा बताया है। निराला जी के जीवन का संघर्ष और दुख इन पंक्तियों में उभर करके सामने आया है। ये बिंदु हो गए। अब कला पक्ष है, इसमें किन किन बातों पर चर्चा करेंगे। भाषा खड़ी बोली हिंदी है, मुक्त छंद की कविता है, पंक्तियों के अंत में तुक है, अतः तुकांत अनुप्रास अलंकार है। संस्कृत निष्ठ शब्दावली है। अब देखो मुक्त छंद की कविता है, यदि तुलसीदास की कविता में से आता है या बारहमासा में से आता है तो आप उसमें छंद का नाम लिखेंगे क्योंकि उसमें उन, क्योंकि उनमें चौपाई और दोहे छंद है, ठीक है। लेकिन जो बाकी रचनाएं हैं, जयशंकर प्रसाद की रचना है और निराला की रचना है और अज्ञेय की रचना है, ये मुक्त छंद की कविता है, तो आप इसमें यही लिखेंगे। और बिंदु कौन से आएंगे? करुण रस है, क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी की याद में लिखा है, बेटी उनकी मर चुकी है, तो अपनों से बिछड़ने का दुख है, तो यहाँ करुण रस की अभिव्यक्ति हुई है। शैली सरस और सहज है और प्रवाहमयी है, प्रवाह कहीं भी रुकता हुआ नजर नहीं आता, तो ये लिखेंगे आप इसमें। शब्द योजना अनूठी है, ये आप हर काव्य सौंदर्य में लिख सकते हैं, चाहे वो किसी भी तरह की कविता है। क्या कहूँ आज जो नहीं कही, पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है क्योंकि यहाँ पर का वर्ण की आवृत्ति है।
तो इस तरह से आप इन चीज़ों को ध्यान में रख करके हर कविता का यानी हर काव्य जो पंक्तियाँ हैं उनका काव्य सौंदर्य स्पष्ट कर सकते हैं। जो काव्य सौंदर्य है प्रश्न आपके लिए वो काव्यांश पर या काव्य की पंक्तियाँ हैं उन्हीं पर आधारित आएगा। इसे यदि आप कर देते हैं, आप दोनों पॉइंटों को लिखते हैं तो आपको अच्छे नंबर से मिल जाते हैं। दो, तीन या चार नंबर का प्रश्न आपके लिए आता है।